Hello everyone, welcome to MSc chemistry notes. MSc related किसी भी नोट्स के लिए अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है Walsh diagram. Inorganic chemistry का ये टॉपिक है, MSc chemistry के फर्स्ट सेमेस्टर का ये टॉपिक है walsh diagram, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन व्यू से। तो Walsh diagram for triatomic molecules. To determine the structure and shape of triatomic molecules, AB2 types, AD Walsh draw a diagram between energies of molecular orbital and bond angle between 90 to 180 degree is known as Walsh diagram. Walsh diagram कहता है कि अगर किसी भी ट्राई एटॉमिक, ये जो टॉपिक है हम लोग ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स के लिए पढ़ रहे हैं, तो ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स के स्ट्रक्चर और शेप को डिटरमाइन करने के लिए walsh diagram का यूज किया जाता है, जिसमें हम लोग एक डायग्राम ड्रॉ करते हैं कि किनके किनके बीच, एनर्जीज के बीच, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो energy A B two types के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के एनर्जी के बीच और बॉन्ड एंगल जो कि 90 टू 180 डिग्री रहता है, इसी को हम लोग walsh diagram कहते हैं। इस डायग्राम को हम लोग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कोरिलेशन डायग्राम भी कहते हैं। Some points regarding Walsh diagram या वॉल्स रूल कह लीजिए, ये दोनों एक ही हैं। तो फर्स्ट है पॉइंट वॉल्स रूल का कि regarding the shape of molecule VSEPR theory focused only the factor electronic repulsion between electron pair, means lone pair lone lone pair and lone pair bond pair bond pair bond pair, whereas Walsh diagram do not consider the electron pair repulsion, it consider nucleus electronic attraction, electron electron repulsion and kinetic energy of the electrons. First point का मतलब है कि वेस्पर थ्योरी फोकस्ड होता है only lone pair bond pair, lone pair lone pair, bond pair bond pair, attraction repulsion के बीच। जब लेकिन walsh diagram है वो कंसीडर नहीं करता इलेक्ट्रॉन पेयर रिपल्सन को, जबकि कंसीडर करता है nucleus electronic attraction, electron electron repulsion and kinetic energy of the electrons. Second point है वॉल्स रूल का कि energetic of molecular orbitals of molecules is calculated with the help of computer at different bond length bond angle. हम लोग walsh diagram में जो एनर्जी ए, एक, दो कोऑर्डिनेट के बीच में जो प्लॉट करते हैं, एक एनर्जी होता है और एक बॉन्ड एंगल होता है। तो इन मॉलिक्यूल के एनर्जी को हम लोग कैलकुलेट करते हैं हेल्प ऑफ कंप्यूटर से एट डिफरेंट बॉन्ड एंगल। अलग-अलग बॉन्ड एंगल पे अलग-अलग मॉलिक्यूल्स का एनर्जी आता है, जो कि हम लोग कंप्यूटर से कैलकुलेट कर लेंगे। थर्ड पॉइंट है molecular orbital are formed by linear combination atomic orbital in different symmetry. यहाँ पे ए बी टू टाइप्स के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको हम लोग थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट में यहाँ पे दिखा रहे हैं। तो ए बी ए यहाँ पे है ए बी टू, तो ये जेड एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। तो ये इस, इस इंडिकेशन का मतलब होता है ये जो बी है वो बिलो द प्लेन है, ये हमने प्लेन पे दिखाया है और ये दोनों बी को बिलो द प्लेन भी दिखाया है, यही तीनों कोऑर्डिनेट पे। फोर्थ पॉइंट में हम लोग देखते हैं कि Walsh diagram assumes that any configuration between two limiting conformations 90 to 180 degree to study the correlation of molecular orbital of one limiting conformation with those of other correlation diagram. Fifth point है कि triatomic molecule, let us consider a triatomic molecule A B two type. यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट में हम लोग देखते हैं कि triatomic molecule A B two type का लेते हैं तो ये यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ है, या तो A B two type molecule है वो लीनियर शेप में होगा या तो वेंट शेप में होगा। तो अगर लीनियर शेप में मॉलिक्यूल होता है तो वहाँ पे D infinite H point group होता है, अगर बेंट शेप में मॉलिक्यूल होता है तो C to B point group का मॉलिक्यूल शो करता है। C to B point group के कारण ही ये बेंट शेप शो करने लगता है और डी इनफाइनाइट एच के कारण ही ये लीनियर शेप शो करने लगता है। ये जो पॉइंट ग्रुप है ये नेक्स्ट, अ, क्लास में अच्छे से पढ़ने को मिलेगा। Inorganic chemistry का ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, पॉइंट है। पॉइंट ग्रुप कैसे निकालते हैं हम लोग, सिमेट्री कैसे निकालते हैं, अ, मॉलिक्यूल का कौन सा सिमेट्री होता है, फिर कैरेक्टर टेबल, ये सब अल-, अ, मतलब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ही है Inorganic chemistry में। तो नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं कि Walsh actually calculated the energies of MO of a reference geometry and its several distortion. Walsh जो है एक्चुअली में कैलकुलेटेड किए हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के डिफरेंट डिफरेंट ज्योमेट्री, अ, ज्योमेट्री का और उनके several distortion means deform, deform एक तरह का मॉलिक्यूल जब बॉन्ड एंगल चेंज करता है तो मॉलिक्यूल डिफॉर्म होता है। तो अलग-अलग बॉन्ड एंगल पे वॉल्स कैलकुलेट किए हैं अलग-अलग एनर्जी को। For simple triatomic molecule by plotting a graph between energy of MO orbital versus distortion that is bond angle.
सिंपल एक ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल हम लोग लेते हैं ए एच टू, जो कि एक ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल है। उसका हम लोग ग्राफ जब प्लॉट करते हैं walsh diagram के अकॉर्डिंग, तो ए, एक कोऑर्डिनेट पे हम लोग एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को रखते हैं और दूसरे कोऑर्डिनेट पे बॉन्ड एंगल को रखते हैं। तो for example A H two types of molecules. तो let us consider the AH2 molecule. The formation of M, MO of AH2 and their energy concentration changes as the bond angles change from 90 to 180 degree. यहाँ पे हम लोग कंसीडर किए AH2 molecule जिसका फॉर्मेशन होता है ए, ए दो, एक ए है जो एक एटम है और H2 दो हाइड्रोजन के बॉन्डिंग से मिला है AH2, जिसका एनर्जी कंसिडरेशन चेंज हो रहा है बॉन्ड एंगल चेंज होने पे 90 टू 180 डिग्री पे। जैसे जैसे हम लोग बॉन्ड एंगल इंक्रीज करते हैं इसका एनर्जी भी अलग-अलग हम लोग को देखने को मिलता है। It is assumed that atom A is of second period element in periodic table which has only S and P orbitals in valence shell and one s orbital of hydrogen atom. यहाँ पे जो एटम ए है A S two molecule, A S two molecule का जो एटम ए है वो पीरियोडिक टेबल के सेकेंड पीरियड का एलिमेंट है जिसके पास सिर्फ एस ऑर्बिटल है और पी ऑर्बिटल है वैलेंस शेल, और वन एस ऑर्बिटल है हाइड्रोजन एटम का, हाइड्रोजन एटम का वन एस ऑर्बिटल और ए का पी ऑर्बिटल और एस ऑर्बिटल है। For the linear geometry of AH2, the lowest energy value of MO is 2 sigma G formed by 2s orbital of atom A and 1s orbital of hydrogen. यहाँ पे AH2 molecule, AH2 molecule का जो हम लोग s orbital और p orbital और हाइड्रोजन का एक 1s orbital, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं जो 2 सिग्मा जी है वो लीनियर ज्योमेट्री का सबसे लोएस्ट एनर्जी है, सबसे लोएस्ट एनर्जी 2 सिग्मा जी है। On bonding On bonding the molecule, two A1 orbitals are formed which has slightly lower energy. The 1 sigma U of linear molecule is formed from p orbital of A and asymmetric combination of 1s orbital of 1s orbital of H gives 1b2. Molecular which has slight greater energy, this orbital has higher energy because 1s orbital do not overlap as well as orbital and so on. इस, इस, इस पूरे का मतलब ये है कि जब लीनियर मॉलिक्यूल होता है तो उसका 2 सिग्मा जी सबसे लोएस्ट एनर्जी है, और जब, जब मॉलिक्यूल ओवरलैप नहीं करता है एस और पी ऑर्बिटल से बिना ओवरलैप किए हुए तो सबसे हाईएस्ट एनर्जी वन बी वन होता है। यहाँ पे हम लोग यही देखें, the orbital has higher energy because one s orbital do not overlap as well as orbital and so on. यहाँ पे जो वन एस ऑर्बिटल है हाइड्रोजन का वो ओवरलैप नहीं किया है पी ऑर्बिटल से, इसलिए इसका सबसे हाईएस्ट एनर्जी है, और जो लीनियर मॉलिक्यूल है उसका सबसे लोएस्ट एनर्जी है। समरी हम लोग तो इत-, ये जो था वो डायग्राम का पूरा ये था कि कैसे हम लोग डायग्राम बना के उसके बारे में बताएंगे कि कौन सा लोएस्ट एनर्जी है, किस लीनियर मॉलिक्यूल का लोएस्ट है, जो ओवरलैप नहीं करता है उसका हाईएस्ट है, ये सब एनर्जी। तो चलिए अब हम लोग समरी देखते हैं walsh diagram का समरी क्या है। तो walsh diagram विच है which is an illustration of the de-, dependency of the variation of angles on the energy of molecular orbitals. S-, uh, second point है the Walsh rule which states that molecular geometry is determined to a very great extent simply by the number of valence, valence electron in a given system. The Walsh diagram plots that helps to predict the geometrical shapes of the molecules from the variation in their bond angle with respect to the molecular orbital energy. Fourth point है application of Walsh diagram for determining the structure of various molecules. तो इस वीडियो में हम लोग walsh diagram के ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ें, जानें, उस, उसका, अ, डायग्राम देखिए, डायग्राम क्या कहता है। इसी तरह और भी मॉलिक्यूल्स के भी walsh diagram बनाए जाते हैं, जैसे टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स का walsh diagram अलग बनता है। इस, तो हम लोग इस वीडियो में सिर्फ ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स का ही walsh diagram देखेंगे। तो आज का टॉपिक walsh diagram यहीं पे ख़त्म होता है। तो अगर आपको एमएससी से रिलेटेड कोई भी नोट्स की ज़रूरत हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को हिट ज़रूर कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो थैंक यू सो मच।